आज इस एपिसोड में हम बात करेंगे Makeup Fixer की, जिसे हम लगाते हैं सारा मेकअप फिनिश करने के बाद। सेटिंग स्प्रे आपके फेस के लिए वही करता है जो हेयर स्प्रे आपके हेयर के लिए, यानी कीपिंग एवरीथिंग इन प्लेस। इसको स्प्रे करने से पहले इसकी बॉटल को हमेशा शेक करना चाहिए और इसको फेस के एकदम नजदीक से नहीं, थोड़े डिस्टेंस से स्प्रे करना चाहिए। फेस के एक ही पोर्शन पर बार बार स्प्रे ना करें, हर पोर्शन में बस एक दो स्प्रेज इनफ है। ज्यादा लगाने से मेकअप पैचेस में बाहर भी आ सकता है। और हाँ, इसको लगाते ही फेस को टच भी ना करें, उसको अच्छे से ड्राई होने का मौका दें। Makeup Fixer से आपका सारा मेकअप सेट हो जाता है और फेस पाउडरी नहीं लगता। मेकअप लंबे टाइम तक भी टिकता है, प्लस फेस पे एक नेचुरल डूई ग्लो आ जाता है। मिलते हैं अगले एपिसोड में। बाय।